आज के दिन की सबसे बड़ी खुशखबरी जो मिली वो ये थी कि अब जानकारी मिली कि पाँच मीटर तक कोई ऑब्स्टिकल नहीं है, यानी कि कोई लोहे का सरिया नहीं है या कोई ऐसा ऑब्स्टिकल नहीं है जिससे हमारी उम्मीद ये बंधी कि अगर अब काम शुरू होगा तो कम से कम पाँच मीटर स्मूथ चलने वाला है। और इस वक्त हमारे साथ वो टीम मौजूद है जिन्होंने ये खुशखबरी आज पहुंचाई है, क्योंकि एक gpr हुआ जिसके बाद ये पूरी जो रिसर्च थी वो सामने आई, जिससे मालूम चला कि रास्ता जो है वो अब साफ है। मेरे साथ ये Parsan Company के एक नहीं दो नहीं चार टीम मेंबर्स हैं जिनकी मदद से ये इन्फॉर्मेशन आज पहुंची है। मैं, अ, चिंदूर से सबसे पहले बात करना चाहूंगी। चिंदूर जी, ये बताइए कि क्या एग्जैक्टली क्या प्रोसेस होता है, क्या gpr क्या होता है, अगर लेमैन को आपको समझाना हो तो।
ओके, gpr, uh, जनरली, uh, रेडार प्रिंसिपल में काम करता है। रेडार प्रिंसिपल कैसे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव सेंड करके रिसीव करता है, ये बेसिक प्रिंसिपल है।
हम्म,
इसी अलावा, uh, बेस्ड ऑन, uh, gpr में कुछ फ्रीक्वेंसी हुआ, हम यूज़ किया 500 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी यूज़ किया। सो इसी अलावा, uh, आप कितना डेप्थ तक चाहिए, सो ये बिल्कुल वो वाला फ्रीक्वेंसी यूज़ करना चाहिए।
हाँ।
ये डेप्थ हम ऑलमोस्ट सब, 7 मीटर तक हमको मिल गया, बट 5 मीटर तक हमको डेटा अच्छा आया था।
हाँ।
सो बाकी दो, बाकी 2 मीटर में नॉइस है, 5 टू 7 मीटर में बहुत नॉइस आया।
हाँ। ओके।
सो इसीलिए 5 मीटर तक हमको डेटा का रिलायबिलिटी ज़्यादा है।
हाँ।
एंड इसके बाद थोड़ा रन करने के लिए इतना जगह नहीं है, gpr, बेसिक gpr रन करने के लिए थोड़ी जगह चाहिए, बट इधर सिंस पा-, हमारा पाइप 800 एम एम है, सो इसीलिए इतना रन करने के लिए थोड़ा दिक्कत है।
हाँ। हम्म। हम्म।
सो इसीलिए हम वन डी, वन डी स्पेक्ट्रम में ज़्यादा डिपेंड करते हैं अभी इधर से।
हम्म, ठीक है, हमने वीडियो देखा कि आप किस तरीके से अंदर से बाहर आ रहे थे, तो ज़रा प्रोसेस आप समझा देंगे कि आप जब इस तरीके के काम को करते हैं क्या प्रोसेस रहता है। और ये तो 45 मी-, मीटर का पूरा पाइप बिछा हुआ है, आप पूरा क्रॉल करके गए, वो क्या एक्सपीरियंस था?
Yes. ओके, सपोज, uh, मैं अंदर जाने का पहले एनडीआरएफ टीम एक लोग अंदर गया था, पूरा सिचुएशन चेक करने के बाद मेरे को बुला दिया।
हम्म, हम्म,
एंड मैं, uh, मैं एक ट्रॉली में बे-, uh, I was sent in a trolley actually.
हाँ,
सो मेरे को कुछ दिक्कत नहीं है, uh, क्रॉल करके जाने के लिए। सपोज, uh, मेरे को पूरा प्रोटेक्शन दिया, helmet and hand gloves and everything was given.
हाँ, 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 हाँ,
So मेरे को दिक्कत नहीं है जाने के लिए। उस, uh, उधर वेंटिलेशन के लिए, uh, बाहर से कुछ फैन कुछ लगा, एग्जॉस्ट टाइप में कुछ रेडी रेडी हुआ। सो हवा में कुछ दिक्कत नहीं है, मैं आराम से उधर आधा घंटे में मैं काम किया, मेरा सर्वे का काम।
हाँ, हाँ,
सो मेरे को उस टाइम में कुछ दिक्कत नहीं और कुछ पसीना टाइप और कुछ नहीं है, मैं बिल्कुल आराम से काम करके वापस आया।
हाँ। अच्छा, तो आप अपने साथ अपना इक्विपमेंट पे लेकर गए थे।
हाँ।
और ये how does the, uh, this, this work, मतलब ये कैसे होता है, क्योंकि हमें पता है कि शायद इसमें टच करने की भी जरूरत नहीं होती, सेंसर से सब कुछ होता है।
ना ना मैम, इट्स लाइक, uh, अब एक, एक ही बॉक्स है, इसमें एंटेना बोलते हैं।
हाँ, हाँ,
ये एंटेना, uh, debris के साथ थोड़ा, uh, खींचना पड़ेगा।
हाँ,
सो सब इसमें क्या हो जाएगा मैम, uh, ट्रांसमीटर रिसीवर दोनों हो जाएगा। सो ट्रांसमीटर वेव सेंड करते हैं, रिसीवर वेव रिसीव करते हैं।
हाँ, हाँ,
सो इसी हिसाब में कुछ भी, uh, मेटल ऑब्जेक्ट हो और कुछ भी दिक्कत, uh, डिफरेंट, डिफरेंट मटेरियल हो, इसमें reflection वापस आ जाएगा।
हाँ,
सो इसी अलावा हम मेजर करते हैं, सर, uh, मेजर करते हैं ma'am. So suppose if metal objects है ना, reflection हमको स्ट्रॉन्ग आ जाएगा।
हाँ, हाँ,
सो हमारा रिजल्ट में reflection इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, सो इसलिए हम बोला मेटल ऑब्जेक्ट्स नहीं है, मतलब मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा, मतलब ये साइज़ के डिपेंड करता है, बहुत पतला मतलब नहीं आ जाएगा हमारा gpr में।
हाँ। हाँ। हाँ।
सपोज सो कितना भारी और क्लस्टर ऑफ मेटल है उस, उस that kind of material will definitely reflect on our gpr result. So that's what we expecting.
अच्छा, तो आप, आप कह रहे हैं कि आ, मोटा जो मेटल होता है वो डिटेक्ट हो जाता है, और अभी जो आपने आज जो किया उसमें पाँच मीटर तक नहीं दिखा मोटा कोई ऐसा मेटल जो ऑब्स्टिकल बन सके।
अब इस, इस बहुत पतला मेटल नहीं दिखा, मोटा मेटल और कुछ भी स्पेसिफिक साइज है कैलकुलेशन के अलावा थोड़ा बड़ा मेटल मिल जाएगा मैम।
हाँ, तो अभी रास्ता क्लियर है। अभी यही बताया जा रहा है कि आप लोगों की रिपोर्ट के बेस पे ही कि अब जो है आगे ड्रिलिंग किया जा सकता है फॉर द फाइव मीटर्स, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है।
Ah, yes, ma'am. For 5 meters, uh, there is not an. Uh, I, uh, I would say there may be some few uh, metal objects, but that won't create an obstruction. कुछ नहीं आ जाएगा, but आराम से चल जाएगा.
अच्छा।
So इसका पाँच मीटर के बाद हम देखना पड़ेगा मैम. सपोज कुछ दिक्कत आ रहा है मतलब हम अंदर दोबारा जाना चाहिए मैम.
अच्छा, तो कोई दिक्कत आती है तभी आप लोगों को कॉल आउट किया जाता है या पहले भी आप आए?
मैम मैं, मैं, अमन, अ, कुछ दिक्कत नहीं है इसलिए हमको बुलाया मैम. और ऑलमोस्ट हम ऊपर से ई आर आई काम किया था, सो लेयर स्टार्ट जियोलॉजी स्टडी करने के लिए.
हाँ। हाँ।
सो वो एक, एक काम खत्म होने के बाद मेरे को इमरजेंसी पर्पज़ के लिए मैं नीचे gpr काम के लिए बुलाया मैम.
अच्छा, gpr, तो अभी पाँच मीटर का gpr यानी कि 52 मीटर्स तक, जैसे जो सुबह आए थे एक्सपर्ट वो बता रहे हैं, आ, रास्ता में थोड़ा बहुत मेटल मिल सकता है, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो ऑब्स्टिकल नहीं बनेगा, है ना।
राइट है.
और ये आपकी टीम है, मैं टीम को भी दिखाना चाहूँगी, ये पूरी टीम इनके साथ जो सहयोग कर रही है। इसके अलावा आप लोगों ने एक और जो पॉइंट था उस पर भी काम किया था, वर्टिकल वाला, है ना, उस पर आप लोगों ने क्या किया था?
Uh, उसमें ना मैम सपोज ड्रिलिंग थोड़ा उस उस समय में थोड़ा दिक्कत आया, सो इसीलिए ऊपर से ई आर आई काम में शुरू किया, because R V N L उधर ड्रिलिंग करने के लिए शुरू किया एग्जैक्टली थ्री ट्वेंटी चेनेज पे.
हम्म।
सो, उस जगह में uh, कौन सा जियोलॉजी है और कुछ पॉकेट वाटर पॉकेट जोन के लिए हम उधर वाटर पॉकेट जोन आइडेंटिफाई करने के लिए हमको बुलाया, बट उस जगह में काम किया था, रिजल्ट तो ठीक आया. मैं O N G C, O N G C के साथ और आर वी एन एल के साथ एंड दूसरा ऑर्गेनाइजेशन के साथ मैं मेरा रिजल्ट शेयर करके मैं कंसल्टेशन लिया. रिजल्ट तो बढ़िया आया, बट uh, कुछ दिक्कत नहीं है. सपोज उस जगह में ड्रिल कर रहे हैं मतलब it's all okay ma'am.
ठीक है, तो ये टीम है जिन्होंने आज ये खुशखबरी अगर हम कहें कि दी है कि हम थोड़ा और आसानी से आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये पार्सन कंपनी के चारों टीम मेंबर्स मैं आपको दिखा रही हूँ, जिन्होंने ये बताया कि पाँच मीटर्स तक का अभी जो रास्ता है उसमें छोटे छोटे मेटल्स मिल सकते हैं, लेकिन वो ऑब्स्टिकल नहीं बन सकते जैसे कि हमने कल देखा था। कैमरा पर्सन नसीब सिंह के साथ प्रियंका कांडपाल, News18 India, Uttarkashi.